ये हम कंकडबाग में हैं कंकडबाग का ये PC कॉलनी का इलाका है इस एक्टर है और ये लायन्स क्लब की राहत समगरी पटना सेंटरल की और की जो आई है ये छटों से जो आप नजारे देख रहे हैं ये साडियों को बांद बांद करके लोग बाल्ती में और जोले में मदब स समगरी की गुहार की लाइन लगा हुए है ये HDFC के ATM में यहां बे बंद पड़ा हुआ है और ये चछटों से लोग किस तरीके से बाल्ती में राहत समगरी की गुहार लगा रहे है ये लोगों को बाल्ती में लोग डाल रहे हैं ये lion's club पटना सेंटरल के लोग है और ये ल ये देखे रिक्सा माला भी मदद की समधरी मांग रहा है ये तमाम सारी परिशानियों में लोग जीवन को बुजारने को मज़बूर है ये दोला लगा करके लोग मदद के लिए यहां पर पहुँचे हुए है हम जो आपको तस्बीर दिखा रहे हैं ये बिल्कुल अपने आप में अनोठी है जिन्दगियां तबाह हो चुकी हैं संघर्स का रेला लगा हुआ है कंकडबा के मलाही पकड़ी के पास घुटने से अधिक तक का पानी जमा है और जैसा मैंने जो तस्बीर दिखाया कि कपड़े से बांध करके जोले में लोग मदद समगरी के लिए लोग पहुचे हुए हैं ये लायन्स कलब पटना सेंटरल के राहत सीवीर के ट्रैक्टर पर हम सवार हैं हंदुस्तान लाइट के पार्टों को हम दिखा रहे हैं कि पटना की लोग किस तरीके से वो जिंदगी गुजारने को मजबूर है प्रसासन की ओर से सरकार की ओर से जो राहत की समगरी जिस तरीके से वो बटनी चाहिए वो अब तक मैसर नहीं हो सकी है ATM बंद पड़े हैं, दुकाने बंद पड़ी हैं, ऐसे में जिनकी तबियत खराब हो रही है उनको भी काफी अधिक परिशानी हो रही है आप कहां रहते हैं, जो पड़ी में कितने दिन से आपकी जो पड़ी तबा है, यस जो दिन, घर में कौन-कौन लोग है दिवाकर आपके, कितने बालवच्चे हैं, वो लो कहां रह रहा है बालवच्चे लोग ये देखिए अपना जोपड़ी छोड़ करके गंगोत्री कॉंपलेक्स की और आगे जाकर के बसे हैं और ये जो कुत्ते देख रहे हैं आप ये देखिए ये भी जोपड़ीों के ऊपर जैसे तैसे बस रहने को मजबूर है इनको भी समझ में नहीं आ रहा है कि ये कहां जाएं और ये जिन्दगी बहुत ही जद्दो जहद में लोग जैसे तैसे आने को मजबूर है हिंदुस्तानलाइब.com के लिए मलाही पकड़ी से रविशंकर सिंग कंकडबाग के गायत्री मंदिर के पास में हैं यहां पर जुब्वी जोपड़ी में रहने वाले लोग हैं और इन लोगों के लिए प्रसासन की ओर से और विभिन स्वयम सेवी संगठनों की ओर से ये राहत समगरी बाटने का काम ये चल रहा है ये देखिए पुलीस वाले ये ट्रैक्टर पर वो दूद के पैकेट और पानी की बोतले लोगों को यहां पर वो दे रहे हैं सभी लोगों को ये देखिए जैसे हैं इनको राहत को मिल रही है इनका वो हुजुम जूट रहा है लोगों का ये पूरी जिन्दगी एक तरीके से वो दबाल हो चुकी है हम जिस ट्रैक्टर से वो चल रहे हैं वो लायन्स क्लब पटना सेंट्रल के लोग हैं और इन लोगों ने इन लोगों ने अपने वो ट्रैक्टर पर पुले करके लोगों को राहत समगरी ये बाट रहे हैं ये देखिए जिनको मिल रहा है उनके लिए देखिए एक तरीके से ये चक्का से बाहर करो बच्चा लोगों ये रहत की ये समागरी लोग बाट रहे हैं हम इसे जानना rhythm की है आप लोग से बाट रहे कितने लोगों को अब तक आप लोगों ने बाटा होगा क्लब की और से अब तक कितने लोगों को आप लोगों ने राहत पहुंचाई है कल हम लोग तीन सो आदमी को बाटे हैं और आज चार सो लोगों के लिए इन लोगों ने वो राहत के पैकट वो तयार किये हैं यह जो तस जो जिन्दगी बहुत ही कठीन डगार एक तरीके से इसको कहिए ये PC कॉलने का इलाखा आता है ये Congress मैदान है माफ करेंगे Rainbow मैदान इसको बोलते हैं और पार्टली पुत्रा Sports Complex के पीछे का इलाखा पूरी तरीके से जल्मक नहों हो चुका है यहां पर भो खटाल थे इसमें बहुत सारे जानवरों का भी नुक्सान हुआ है लोगों के घरों में अभी भी पानी घुशा हुआ है लोग जैसे तैसे भो भरों से nिकल करके राहत समगरी के लिए ये पहुँच रहे हैं यह देखिए वो ट्रैक्टर देखते ही लोग यह पहुँच रहे हैं यह देखिए यह इन लोगों को यह देखिए यह जुगार तंत्र के सहारे वो बाल्ती लटका करके लोग मदद मांग रहे हैं यह देखिए यह पटना के PC कॉलोनी में हम हिंदुस्तान लाइब डॉट कॉम के लिए अपने पाठकों को दर्सकों को दिखा रहे हैं कि पटना के जो हालात हैं जल जमाओ के वो किस कदर दर्दनाक हो चुके हैं स्वयम सेवी संगठनों ने अगर सच कहें तो बहुत ही राहत पहुंचाई है और यह तरीके से समाज में जो मैसेज जो जाना चाहिए उसको दे पाने में वो लोग सफल हुए हैं हिंदुस्तानलाइब डॉट कॉम के लिए PC कॉलने से रविशंकर सिंग